छत्तीसगढ़ के लोक सेवा आयोग की वर्ष 2020-21 की परीक्षा में कथित रूप से हुए भर्ती घोटाले की जांच के सिलसिले में सीबीआई की टीम ने आज दुर्ग,बिलासपुर और धमतरी में छापेमार कार्रवाई की। बिलासपुर में कांग्रेस नेता राजेंद्र शुक्ला, दुर्ग में पूर्व राज्यपाल के सचिव अमृत खलको और धमतरी में सीजीपीएससी के पूर्व चेयरमैन टामन सोनवानी के घर में सीबीआई की टीम ने आज सुबह से ही जांच शुरू कर दी है। इस मामले में संबंधितों से पूछताछ भी की गई। पूर्व गवर्नर के सचिव अमृत खलको के दुर्ग स्थित तालपुरी और कृष्णा टॉकीज रोड के मकानों में सीबीआई की टीम ने दबिश दी। खलको की बेटी और बेटे दोनों का एक साथ सीजीपीएससी में चयन हुआ था। पीएससी की चयन सूची में खलको की बेटी ने तेरहवीं और बेटे ने सत्रहवीं रैंक हासिल की थी। वहीं बिलासपुर में कांग्रेस नेता राजेंद्र शुक्ला के बस स्टैंड के पास स्थित घर में भी सीबीआई की टीम ने जांच पड़ताल की। शुक्ला के बेटे का डिप्टी कलेक्टर के रूप में चयन हुआ है। इसी तरह धमतरी जिले के भखारा थाना क्षेत्र स्थित सरबदा गांव में सीजीपीएससी के पूर्व चेयरमैन टामन सोनवानी के घर पर भी तेरह सदस्यीय सीबीआई की टीम पहुंची। सोनवानी के बेटे, बहू और भतीजी का सीजीपीएससी में चयन हुआ है। गौरतलब है कि पीएससी की नियुक्ति में कथित रूप से बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा होने और भ्रष्टाचार की शिकायत की गई थी। ईओडब्ल्यू ने भी पहले इस मामले में शिकायत दर्ज की थी। इसके बाद मामले की जांच सीबीआई को सौंप दी गई है।